Hallelujah, praise the Lord. प्रभु यीशु मसीह में मेरे सभी बहन भाइयों को जय मसीह की। आप सबका स्वागत है हमारे इस YouTube channel Yahowa Shalom TV पर, जिस पर आप हर रोज परमेश्वर के पवित्र वचनों को सुनते हैं और आशीषित होते हैं। आज की इस वीडियो में हम परमेश्वर के पवित्र वचन को मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से पढ़ेंगे। ये सामर्थ्य वचन परमेश्वर के दास प्रेरित ankur narula जी के द्वारा लिखे गए हैं और हमारा ये विश्वास है कि इन पवित्र वचनों को सुनना आपके जीवन में एक बड़ी आशीष को लेकर आएगा। तो पूरे विश्वास के साथ इन पवित्र वचनों को पूरा सुने। आज का सामर्थ्य वचन परमेश्वर की आवाज को स्वीकारना है। जैसा कि परमेश्वर के पवित्र वचन लूका एक अध्याय उसके अठतीस वचन में लिखा है, मरियम ने कहा, देख मैं प्रभु की दासी हूँ, मुझे तेरे वचन के अनुसार हो। तब स्वर्गदूत उसके पास से चला गया। मेरे प्रियो, पवित्र बाइबल बताती है कि दिल की बातों को जानने की ताकत सिर्फ परमेश्वर के पास है, स्वर्गदूतों के पास नहीं है। स्वर्गदूत नहीं जानता कि आपके दिल में क्या है। इसीलिए पवित्र बाइबल कहती है, जब स्वर्गदूत ने जकरिया से कहा कि तेरे बच्चा होगा, और जकरिया ने कहा, मैं कैसे जानूं, क्योंकि मैं बूढ़ा हूं, मेरी पत्नी बूढ़ी है। तब स्वर्गदूत ने उससे कहा, तूने मेरी बातों की प्रतीत नहीं की, इसीलिए जब तक तेरे बच्चा ना होगा तब तक तू बोल नहीं पाएगा, गूंगा ही रहेगा। स्वर्गदूत ने संदेश दिया, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि उसके दिल में क्या है और वो क्या जवाब देगा। जकरिया के जवाब के अनुसार स्वर्गदूत ने उसे फल दिया, क्योंकि अगर वो उसे गूंगा ना करता तो वो अपने शब्दों से बोल बोल के कि मेरे बच्चा नहीं हो सकता, मेरे बच्चा नहीं हो सकता, तो परमेश्वर भी उसे बच्चा दे नहीं पाते। मेरे प्रियो, जब मरियम को स्वर्गदूत ने कहा तेरे बच्चा होगा, उसने कहा, मेरे कैसे हो सकता है, मैं तो पुरुष को जानती नहीं, मैं तो विवाहित नहीं हूँ। स्वर्गदूत ने कहा, परमेश्वर का आत्मा तुझ पर आएगा, परम प्रधान की सामर्थ्य तुझ पर छाएगी और वो पवित्र जो पैदा होगा परमेश्वर का मसीह कहलाएगा। सब वचन उसको दिए। मरियम ने कहा, ठीक है, प्रभु की दासी को प्रभु के वचन के अनुसार हो। जब जकरिया के बच्चा पैदा हुआ तो जो नाम स्वर्गदूत ने उसे बोला था उसने लिख कर दिया, तो उसकी जुबान खुल गई।
मेरे प्रियो, जब शैतान किसी विश्वासी पर अटैक करता है तो वह ये नहीं जानता कि वो विश्वासी क्या सोच रहे हैं। शैतान ये नहीं जानता कि जिन पर अटैक करना है उसके दिल में क्या है। लेकिन जब आप अपनी परिस्थितियों के अनुसार वैसी प्रतिज्ञाएं करते हैं तो वैसा ही होता है। ऐसे लोग भी हैं जिन्हें अगर सर्वाइकल हो जाए और कोई बोले ओ तुझे सर्वाइकल हो गया, तो व्यक्ति भी बोलता है हाँ मुझे सर्वाइकल हो गया। उस समय उस व्यक्ति को आत्मा में डांटना होता है कि मैं चंगा हूँ, मुझे ये बीमारी नहीं है, यीशु मसीह के कोड़े खाने से मैं चंगा हो चुका हूँ। कब तक बोलता है? जब तक उस व्यक्ति को उत्तर ना आए। कब तक आप नल के नीचे बाल्टी रखते हो? जब तक वो भर ना जाए। अचानक से रखोगे और दो सेकंड में निकाल लोगे, क्या वो भर जाएगी? नहीं, आपको वहां भी धीरज रखना पड़ता है। मेरे प्रियो, वचन जो है वो धैर्य रखने से और उस पर चलने से आपकी जिंदगी में व्यवहारिक रूप से स्पष्ट रूप से काम करता है। अगर परमेश्वर ने कहा वो तुम्हारी घटियों को पूरा करेगा तो वो अपने आप काम नहीं करता। अगर हम दशवांश नहीं देंगे, अगर हम परमेश्वर के राज्य के लिए सतर्क नहीं होंगे, अगर हमें मालूम नहीं कि परमेश्वर के राज्य के लिए इस समय क्या ज़रूरत है और हमें किस तरह से उस ज़रूरत में मदद करनी है, तो ये वचन भी पूरा नहीं होगा। इसीलिए आपको परमेश्वर के वचन को समझकर उसके अनुसार चलना है और अपने मुंह से बेअसर शब्दों को अंगीकार नहीं करना है, परंतु किसी के द्वारा आपके ऊपर बोले गए बेअसर शब्दों को रद्द करना है और अपने ऊपर असरदार शब्दों का अंगीकार करना है, ताकि वो शब्द आपके जीवन में पूरे हो। आमीन। तो आइए अब हम इस अंगीकार को परमेश्वर की हजूरी में करें। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। परमेश्वर, मैं अंगीकार करती हूँ कि मैं अपने मुंह से असरदार शब्दों का अंगीकार करूंगी और बेअसरदार शब्दों को अपने मुंह से अंगीकार कभी ना करूंगी। प्रभु यीशु मसीह के पवित्र और सामर्थ्य नाम में हम मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन। आज के इस पवित्र वचन के पढ़े और सुने जाने के द्वारा परमेश्वर आप सबको बहुतायत से आशीषित करे। सबको जय मसीह की।